हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Omicron का जो इन्फेक्शन है उसका गणित कैसा है। मीन्स स्टेट्स पे हम लोग बात करेंगे। जैसा कि अभी डब्ल्यू एच ओ ने भी बोल दिया कि भैया जो Omicron है वो माइल्ड तो नहीं है, मीन्स इसमें डेथ वगैरह सब कुछ होने वाला है, इवन हो रहा है। हो सकता है जो डेथ का रेट है वो कम होगा, ठीक है, बट ऐसा नहीं कि एकदम ज़ीरो होगा और लोग हॉस्पिटल पहुंच रहे हैं, एडमिट होना पड़ रहा है। तो स्टेट्स की बात करते हैं, उसके हिसाब से हम लोग इसका डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं। तो अभी तक हम लोग COVID-19 का बात करेंगे तो COVID-19 से टोटल इंडिया में लगभग तीन करोड़ उनचास लाख प्लस लोग इन्फेक्टेड हो चुके हैं, जिसमें से चार लाख तिरासी हजार प्लस लोगों की डेथ हो चुकी है। तो ये डेटा पहले हम लोग एनालाइज करते हैं। टोटल जो डेथ हुआ है that is four eighty three lakhs plus चार लाख तिरासी हजार ही ले लेते हैं मोटा मोटी हम लोग कैलकुलेट करने के लिए। और टोटल जो इन्फेक्शन हुआ था COVID-19 का वो कितना है, तीन करोड़ उनचास लाख प्लस। तो ये हो गया। तो ये टोटल, ये टोटल डेथ्स है और ये टोटल इन्फेक्शंस है, इन्फेक्शंस ड्यू टू COVID-19 अब तक का इंडिया में। अब इसका हम लोग परसेंटेज निकालते हैं, इंटू हंड्रेड कर देते हैं और इसको सॉल्व करते हैं, तो ये होता है अप्रोक्सीमेटली 1.38%, मीन्स 1.38% डेथ रेट है किसका, COVID-19 का, COVID-19 का। अब हम लोग बात करते हैं Omicron की। उसके लिए हमने डेटा लिया है that is from first January 2022, first जनवरी 2022 से लेकर के 6 जनवरी 2022 तक का हमारे पास डेटा है, जिसमें जो टोटल डेथ हुआ है वो हुआ है अप्रोक्सीमेटली 1690 प्लस, और टोटल जो इन्फेक्शन हुए हैं वो है तीन लाख चौंसठ हजार आठ सौ प्लस लोगों का, ठीक है। तो ये टोटल डेथ्स है और ये COVID-19 का इन्फेक्शन है, COVID-19 का इन्फेक्शन है, और इसमें प्रीडोमिनेंटली जो है Omicron वेरिएंट माना जा रहा है। और इसको 100 से मल्टीप्लाई करते हैं और इसका परसेंटेज निकालते हैं तो इसका परसेंट निकल करके आता है कुछ 0.46%। तो यहाँ पर देखेंगे कि पहले डेथ रेट 1.38% था जो अब 0.46% हो गया है। इसका मतलब जो डेथ रेट है वो तो डिक्रीज हुआ है। कितना डिक्रीज हुआ है, लगभग 3 टाइम्स डिक्रीज हुआ है, ठीक है। मान लो यहाँ पर 100 लोगों में, या फिर ये कहें कि दस हज़ार लोगों में यहाँ पर 138 लोगों की डेथ हो रही थी पहले, तो अब इस Omicron के कारण कितना होगा, दस हज़ार लोगों में लगभग 46 लोगों का डेथ हो सकता है। ठीक है, ये फैक्ट पे हम लोग बात करते हैं, ऐसा कोई दावा नहीं है, एकदम फिक्स नहीं है। अब हम लोग यहाँ पर जो सेकंड वेव है और अभी जो थर्ड वेव है, थर्ड वेव कुछ लोग कह रहे हैं कुछ लोग नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर इसको थर्ड वेव लिख रहे हैं जो अभी Omicron चल रहा है उसके कारण। तो सेकंड वेव में जो लगभग 25,000 केसेस थे वो थे आपके फिफ्टींथ मार्च के अप्रोक्सीमेटली, और वहाँ से ये वन लाख क्रॉस किया हुआ था, मीन्स एक लाख का जो आंकड़ा पार किया था एक दिन में एक लाख इन्फेक्शन का, वो क्रॉस किया था लगभग ये फिफ्थ अप्रैल के आसपास, 2021 का डेटा है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको टोटल कितने दिन लगे, लगभग 20 डेज लगे। और सिमिलरली जो थर्ड वेव है उसमें फर्स्ट जनवरी को हमारा था 27,000, चलो इसको 25,000 प्लस ही लिख देते हैं, 27,000 था एक्चुअली में, ये था फर्स्ट जनवरी को। और उसके बाद फिर ये एक दिन में एक लाख सत्रह हज़ार प्लस मीन्स एक लाख का डेटा जो क्रॉस किया वो क्रॉस कर लिया था सिक्स जनवरी को, ये 2022 का है। तो यहाँ पर कितना लगा, यहाँ पर लगा छः दिन या फिर पाँच दिन मान करके चलो, चलो सिक्स डेज लिख देते हैं। ठीक है, सिक्स डेज मतलब लगभग साढ़े तीन गुना ज़्यादा फास्ट रेट है इसका, साढ़े तीन से चार गुना ज़्यादा तेजी से ये स्प्रेड हो रहा है। और जो हमारे पास सेकंड वेव था उसमें एक दिन का जो हाईएस्ट इन्फेक्शन था वो लगभग फोर लाख प्लस था, फोर लाख प्लस था एक दिन में। ठीक है, तो इस हिसाब से चलते हैं तो ये वाला जो Omicron वेरिएंट के कारण एक दिन में लगभग 12 लाख प्लस केसेस आ सकते हैं, 12 लाख प्लस मीन्स 1.2 मिलियन एक दिन में। अब यहाँ पर मेन गणित स्टार्ट होता है। देखो यहाँ पर 4 लाख लोगों को एक दिन में इन्फेक्शन हुआ, तो जो पीक डेथ गया था that is approximately 5000 plus का गया था, एक दिन में 5000 लोगों का डेथ हुआ था। और यहाँ पर जब 12 लाख केस गए हैं तो इस 12 लाख के हिसाब से आप निकालोगे 0.46%, 0.46%, तो ये कितना हो जाएगा, 0.46% है। तो इसको कैलकुलेट करके जब हम लोग निकालते हैं तो एग्जैक्टली कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 1200 zero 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 into zero point four six percent है आउट ऑफ हंड्रेड। तो इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाता है लगभग 5520 डेथ्स। अब आप कंपैरिजन करो, ये आपका सेकंड वेव का है, 5000 डेथ्स तक हम लोग हाईएस्ट गए थे और यहाँ पर इसके हिसाब से 5520 डेथ आ रहा है। तो यहाँ पर जो मैं डिस्कशन कर रहा हूँ that is only based on data, Worldometer से मैंने डेटा लिया है, आप वो डेटा जा करके चेक भी कर सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बट जरूरी नहीं कि ऐसा ही हो, बट जो COVID-19 का पैटर्न है वो इसी तरीके का कुछ रहता है। तो आप खुद ही सोच लो। तो जो लोग Omicron को लाइटली ले रहे हैं उनको लाइटली नहीं लेना चाहिए। जो भी अपना सैनिटाइजर, मास्क या फिर जो भी प्रिकॉशंस है वो सारे प्रिकॉशंस लो भाई, उसको छोड़ो मत, भूलो मत। अदरवाइज उसी सिचुएशन में हम लोग फिर से जाने वाले हैं जिस सिचुएशन में हम लोग अप्रैल मई में थे 2021 में। तो वैसा कंडीशन क्यों क्रिएट करना है यार, सबके लिए प्रॉब्लमेटिक होगा। तो इसलिए मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने जो भी प्रिकॉशंस है उसको फॉलो करें। Thank you so much.